सो गाइस, अगर आप लोग सैमसंग के डिवाइस यूज़ कर रहे और अगर आप लोग जीमेल आईडी से, जो कि अधिकतर केसेस में हमें मिलता है जीमेल आईडी में, अगर आप लोग कोई लिंक को ओपन करें डायरेक्टली, तो अगर आप लोगों को भी कुछ इस टाइप का ऑप्शन मिलता है Open With Package installer में और कैंसिल का ऑप्शन आ जाता है, तो कैसे आप लोग इसे सॉर्ट आउट करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जैसे कि यहाँ पे हम अपना जीमेल ओपन करते और यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि लिंक है, हम इस पर क्लिक करेंगे। तो अभी तो फ़िलहाल हमें यहाँ पे ब्राउज़र ओपन करने का ऑप्शन मिलता है, बट अगर आप लोगों को पैकेज इंस्टॉलर का ऑप्शन मिलता होगा तो सिंपल आप लोग क्या करेंगे, इस लिंक को पहले कॉपी करेंगे, आप लोग कॉपी यूआरएल कर लेंगे। उसके बाद या फिर डायरेक्टली यहाँ पे ऑप्शन मिलता है open in browser, open in browser से आप लोग डायरेक्टली इसको ओपन कर सकते हैं लिंक को। तो पैकेज इंस्टॉलर का वहाँ पे आप लोग को ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। ओके, सो I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.